नमस्कार, मैं दीक्षा सिंह HindNews.Live से स्वागत करती हूँ आपका हमारे आज के मेहमान अ, Mr AnilVikramSingh का, सहारा अस्पताल के वरिष्ठ सलाहकार। अनिल जी, सहारा कैसे इस गणतंत्र दिवस को मना रहा है?
प्लीज़। देखिए, <clears throat> हम Saharaindia परिवार, परिवार लिखा है, हम एक इसको परिवार की तरह लेके चलते हैं। और 26 जनवरी जैसा कि हमारा गणतंत्र दिवस है, आज हम चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहे हैं। इस अवसर पर हम आपके चैनल के माध्यम से HindNews.Live ने जो ये हमको अवसर दिया है, इसके थ्रू हम देशवासियों को इसकी आज बहुत बहुत शुभकामना देते हैं। ये गणतंत्र दिवस तो हम मनाते ही मनाते हैं, जैसा कि सबको मालूम है। इसके संग संग हमारे अभिभावक माननीय सहारा सिंह जी, जिनको हम लोग सम्मान से सहारा सिंह कहते हैं, उन्होंने इस दिन सोचा कि ये गणतंत्र दिवस या स्वतंत्रता दिवस पे हम इसको एक BharatParva की तरह भी मनाते हैं। BharatParva से उनका ये तात्पर्य, तात्पर्य होता है कि देखिए, घर में हम जिस भी कास्ट के हैं, हिंदू हैं, मुसलमान हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, अपने घर में पूजा करते हैं, लेकिन जब घर के बाहर हम निकलते हैं तो हम भारतीय हैं। ये सोच लेकर के उन्होंने स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस पे एक BharatParva बनाया, जिसे आपने देखा होगा हम लोग भारत माता की एक मूर्ति बनाते हैं, चारों कोने पे चारों रिलीजन के लोग बैठे रहते हैं। ये सोच करके और हमेशा हम लोग प्रेरणा देते हैं लोगों को काम करने की, जो भी जिस जगह पे काम करता है वो ईमानदारी और मेहनत से काम करे। यही देश के प्रति हमारी एक्चुअली जो है, जो हमारा कंट्रीब्यूशन है, योगदान है कि हम जहाँ पे हैं, जिस स्तर पे हैं, जो काम कर रहे हैं उसको हम निष्ठा से करें।
तो क्या कर रहा है सहारा अस्पताल इस बार नया? कुछ नए आयात निरंतर कर रहा है?
बिल्कुल, दिन पे दिन हम लोग इस हॉस्पिटल को, क्योंकि जब ये हॉस्पिटल बनाया गया तो इस क्षेत्र में खासकर पूर्वांचल के लोगों के लिए एक पहला अस्पताल, इतना बड़ा अस्पताल बनाया गया था। ये सोच थी हमारे, हमारे माननीय आदरणीय सहारा सिंह जी की, जिन्होंने सोचा, क्योंकि we belong to this region, तो उन्होंने सोचा कि इस रीजन में हमारे जो लोग हैं जिनको कोई तकलीफ़ होती है, बीमारी होती है, तो उनको दिल्ली बॉम्बे जाना पड़ता है। ये सोच के ये अस्पताल उन्होंने बनाया। इतना ह्यूज आपने देखा कि कितना बड़ा अस्पताल है और सब सुविधाओं से संपन्न है, सब सुविधाओं से संपन्न है। और उनका ये निर्देश है कि आप यहाँ जितनी भी आप यहाँ पे अर्न करते हैं, कमाते हैं, उसको इसी में इन्वेस्ट कीजिए और अच्छी अच्छी चीज़ों को ला करके सो जाता हम अच्छी सुविधाएं अपने देश के वासियों को, प्रदेश के वासियों को, पूर्वांचल के लोगों को दे सकें। आज लेटेस्ट हम लोगों ने अभी तक ये करते करते हर चीज़ हम ऐड करते जा रहे हैं। अभी हमने हाल ही में एक रोबोटिक सर्जरी शुरू की है, जिससे कि बहुत, और हमने, हम जो भी काम करते हैं, सबसे बड़ी बात तो ये है कंपेरेटिवली बहुत ही किफ़ायती दर पे करते हैं, जिससे गरीब तबके के नीचे से नीचे से वक्त व्यक्ति को भी ये सुविधा मिल सके। अभी रोबोटिक सर्जरी शुरू किया है, अब इन कमिंग टाइम में हम और भी प्रोडक्ट्स मिला रहे हैं। बाकी otherwise we have everything, IVF है, सब लेटेस्ट शुरू करके हर चीज़ को हम एक छत के नीचे, कोशिश ये है, प्रयास ये है कि हम एक ही छत के नीचे हर तरह की जो मेडिकल सुविधाएं हैं वो अपने पेशेंट को प्रदान कर सकें।
तो ये जो रोबोटिक सर्जरी है ये मतलब हर वर्ग के लोगों के लिए मूल्य होगी?
बिल्कुल होगी और बहुत ही किफ़ायती दर पे हम जो बता रहे हैं, अभी हम लोगों ने शुरू किया, बहुत किफ़ायती दर पे लोगों को पहुँचे, लोग इसका लाभ उठाएं। इसमें बड़े एडवांटेज हैं, एडवांटेजेस हैं इस सर्जरी के। Perfection one thing which is there कि अगर एक मिनट मीटर की चीज़ है वो दस मिनट की दिखाई देगी आपको, तो सर्जरी इसमें आदमी मैनुअली नहीं करना है, it is control by the arms of the computer. तो कंप्यूटर इसको मैनेज करता है और परफेक्शन इज़ वेरी हाई. जैसे ब्लीडिंग है, अदर थिंग्स हैं, इसमें बहुत कम होती है और इससे रिकवरी भी फास्ट होती है।
तो ये रोबोटिक सर्जरी जो है ये मतलब कब से इसकी शुरुआत हुई?
अभी हम करीब दो महीने हुए, फर्स्ट दिसंबर से हमने इसको शुरू किया है और काफ़ी अच्छा इसका भी रिजल्ट आ रहा है और लोगों को काफ़ी इससे लाभ भी मिल रहा है। और पुनः इस अवसर पे आपको, आपकी टीम को और HindNews.Live को हमारी तरफ से बहुत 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 शुभकामनाएं। आप ऐसे ही काम करते रहें, आगे बढ़ाते रहें और जनमानस में एक अवेयरनेस पैदा करते रहें। हर त्यौहार हम आपके साथ हैं। सार।
धन्यवाद।